नमस्कार दोस्तों, बर्डिंग्स में आपका स्वागत है। होप करते कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। चलिए, कॉलेज की बातें का जो ये सीरीज चल रहा है, इसमें आज जो हम बात करने जा रहे हैं वो Hostel life पे बात करने वाले हैं। और भी धीरे धीरे बहुत सारे टॉपिक है जिस पे बात करेंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल Hostel life पे बात करते हैं। आज सडनली जब मैं टॉपिक Hostel life के बारे में सोच रहा था तो मुझे अपना हॉस्टल याद आ रहा था। और अगर मैं पहले अपने हॉस्टल से की बातें करता हूँ, उसके बाद आपके भी हॉस्टल की बातें होगी, आप इसको रिलेट कर पाओगे। मेरे इस बातों को वो बच्चे ज़्यादा रिलेट कर पाओगे जो किसी गवर्नमेंट हॉस्टल में रहते हो, प्राइवेट हॉस्टल में नहीं, गवर्नमेंट हॉस्टल में। गवर्नमेंट हॉस्टल अगर आपके कॉलेज में है, आपका कॉलेज गवर्नमेंट कॉलेज है और उसमें हॉस्टल है, तो आप इस चीज़ को ज़्यादा रिलेट कर पाओगे। मैं थ्रू आउट द लाइफ बहुत सारे ऐसे मोमेंट है जिसको मैं मानता हूँ कि मेरे जीवन का वो काफ़ी टर्निंग मोमेंट है और स्पेशल है। उन सबों में से एक जो है वो कॉलेज का मेरा Hostel life है। मैं लगभग तीन हॉस्टल अपने कॉलेज में तीन हॉस्टल बदला हूँ और उस तीनों का अलग-अलग अनुभव है। और Hostel life में जितना कुछ सीखने को मिला है, जितना चीज़ें एक्सप्लोर करने को मिला है, मुझे नहीं लगता है कि बाहर मिलेगा। बाहर आप किसी सोसाइटी में रूम लेके रहते हो, कहीं पे रहते हो, आप सुविधा ज़्यादा है, हॉस्टल से ज़्यादा सुविधा आपको मिल रहा है होगा, लेकिन वो नहीं हो सकता है, वो फील वही कर सकता है जो Hostel life में रहा रहा हो। जब मैं पहली बार हॉस्टल में गया था तो मैं आ, दो दो स्टूडेंट के साथ था, मैं और मेरा एक दोस्त था, काफ़ी अच्छा दोस्त था, अभी भी है। ओके, दूसरा दूसरा हॉस्टल जो मेरा चेंज हुआ उसमें मुझे सिंगल रूम मिला था। और जब मुझे पहली बार हॉस्टल में सिंगल रूम मिला था तो मैं बता नहीं सकता हूँ कि मैं कितना ज़्यादा खुश हुआ कि मुझे एक स्पेस मिला। और मुझे ना स्पेस बहुत ज़्यादा पसंद है क्योंकि मैं उसमें कुछ बहुत कुछ कर सकता हूँ, अपने लिए बहुत कुछ कर सकता हूँ, कुछ पागलपंती कर सकता हूँ, कुछ अलग-अलग चीज़ें कर सकता हूँ। बहुत मज़ा आता है उस स्पेस में। अगर आप इस चीज़ को फील किए होगे तो आपको पता होगा। फिर तीसरी जो मैंने हॉस्टल चेंज किया उसमें भी मुझे सिंगल रूम मिला और काफ़ी अच्छा मिला। मैं हमेशा से रूम जो लिया हूँ अपने हॉस्टल में, मैं कोने में हमेशा रूम लेना लेने का ट्राई किया हूँ कि सबसे ऊपर के फ्लोर में रहने का ट्राई किया हूँ और सबसे कोने में रहूँगा। उसके पीछे भी रीज़न है कि मुझे छत पे जाना ज़्यादा पसंद है। और मेरा हॉस्टल का जो व्यू था वो अमेजिंग था। मतलब मेरे हॉस्टल से अगर मैं पत्थर फेंकूँ तो गंगा मैया में जाके गिरेगी पत्थर। तो मेरे सामने से वो गंगा माँ गुजर रही होती है और मैं सुबह को शाम को अपने छत पे, हॉस्टल के छत पे बैठ के उसको काफ़ी देर तक निहार सकता था। काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग एक्सपीरियंस था। मैंने बहुत कुछ लिखा भी था उस दौरान हॉस्टल्स के बाहर के को देखते हुए, इन्वायरमेंट को देखते हुए, तो काफ़ी खूबसूरत था। मैं अभी भी कुछ फ़ोटोज़ थे वो मैं देखने लगा और फिर मुझे लगा कि नहीं यार, सच में Hostel life तो काफ़ी अमेजिंग होती है। मेरा हॉस्टल बेसिकली बीसी भागलपुर में था। आप अगर बीसी भागलपुर से है तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, अगर किसी और कॉलेज से है तो भी आपको समझ में आएगी। मैं आईआईटीज़ के भी हॉस्टल में रहा हूँ और मैं टू बी वेरी फ्रैंक मैं कह सकता हूँ कि मेरा हॉस्टल और मैं जिस तरीके से हॉस्टल में सुविधा प्राप्त किया हूँ, शायद मुझे नहीं लगता है कि किसी और को वो सुविधा मिल रहा होगा। आई में भी नहीं मिलता है वो सुविधा। मैं आई आई टी रोपड़ के हॉस्टल में था तो हमें खाना खाने के लिए जाना पड़ता था, रूम में आने की ऐसी कोई सुविधा नहीं होती थी। और बिहार के कॉलेज में जो हॉस्टल था, मतलब मेरे भागलपुर कॉलेज का जो हॉस्टल था, इतना खूबसूरत था कि अगर आपको खाना खाना है, आपको मेस में नहीं जाना है, आप रूम में बुला लो खाना, भैया रूम में पहुंचा दो खाना मुझे। अगर कोई बच्चा, टू बी वेरी फ्रैंक, अगर वो बिहार कॉलेज के किसी हॉस्टल में रह रहा है और उसे सिंगल रूम मिल चुका है, वो उस रूम का जितना ज़्यादा यूटिलाइज कर सकता है, वो उसके जीवन का उस तरीके से उसके उसके जीवन को वो चेंज करेगा। मैं अपने रूम का काफ़ी यूटिलाइज़ किया हूँ और उसको किस मामले में यूटिलाइज़ किया हूँ, मैंने सॉलिट्यूड के मामले में मैंने काफ़ी यूटिलाइज़ किया है। हमारे कॉलेज में बाढ़ आ गई थी और उस बाढ़ में मैं घर ही नहीं गया था, मैं कॉलेज में ही था, नीचे पानी था, मैं ऊपर था, मैं और मेरे कुछ दोस्त थे, पूरा हॉस्टल खाली हो गया था। काफ़ी चीज़ें थी हैं जो अभी कहानियाँ हैं जो कि मैं बता सकता हूँ, लेकिन इट्स आप भी अगर हॉस्टल में रह रहे हो ना तो आप प्लीज़ हॉस्टल को यूटिलाइज़ करो, क्योंकि आप आगे जब जीवन में बढ़ोगे ना, हॉस्टल को ज़रूर मिस करोगे। अगर आपने सच्ची का हॉस्टल एंजॉय किया है, हॉस्टल का एंजॉय करने का ये मतलब नहीं होता है कि दोस्तों के साथ बस टाइम पास करो। हॉस्टल ऐसे भी होते हैं कि दोस्तों के साथ टाइम पास कर रहे हैं, कोई प्रोडक्टिव काम नहीं कर रहे हैं, कोई किसी के रूम में बैठ के गप एक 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 चल रहा है, दस दोस्त मिलके चल रहा है, रात रात भर गप चल रहा है, ये भी यूज़ होता है, इसको भी आप मिस करोगे। लेकिन अगर आप सच में हॉस्टल को यूटिलाइज करना चाहते हो ना, प्लीज़ अपनी एक कम्युनिटी बनाओ, क्योंकि हॉस्टल में आपको तरह तरह के स्टूडेंट मिलेंगे, आपको उसके साथ रहना है, आपको उसके साथ कोप अप करना है, आपको उससे कुछ सीखना है। कोई आपके बगल का कोई बच्चा गेट की तैयारी कर रहा होगा, कोई बगल की बच, कोई बगल का बच्चा आपका सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहा होगा, कोई तीसरा बच्चा कैट की तैयारी कर रहा होगा। डिफरेंट डिफरेंट माइंडसेट के बच्चे होते हैं और आपको उन सब माइंडसेट में ना बैठ के सीखना है। तो अगर आप कॉलेज में हैं तो प्लीज़ ट्राई करना हॉस्टल में रहने का, हॉस्टल से बाहर रहने का ट्राई मत करना अगर आपके कॉलेज में हॉस्टल है तो। बाकी तो आप समझदार हो, मुझे लगता है कि हॉस्टल आपके जीवन का एक टर्निंग पॉइंट हो सकता है। आप अपने हॉस्टल का अगर कोई ऐसा बात हो तो आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना। Thank you.